तो गाइस वीडियो को पूरा देखिए एंड तक वीडियो को देखिएगा इसमें सब चीज़े बताई गई है बहुत अच्छे से आपको समझाय गया है तो आप इसको पूरा अंतक जरूर देखिएगा जो भी आपको डाउट आता है कोई इसमें अगर सजेशन है है कोई भी डाउट है कोई भी फीड़बेक है तो उसको कॉमेंट सेक्ष्ट में करके चुरू बताईएगा हेलो एन वेलकम यूँवन टो लेट्स कराकेट देखिए गुपता तो यह है 2016 में जो आरो यारो सचीवाले का पेपर हुआ तो यह पेपर बहुत इंपॉटन्ट है आगे आने वाले जो आरो यारो सचीवाले की वेकिंजि आने वाली है उसका बैच चलर inch चलरा रहा तो सबसे पहले पेपर होता है कि एसी बाड़ी के अंदर क्या चीज होती है जिससे बाड़ी में इम्यून सिस्टम डवलप होता है यानि कि जो प्रती रोतक शमता है किसी बीविमार से लड़ने की जो शमता है वो पैदा होती है तो वो antibodies होता है body के अंदर antibodies होती है फिर दूसरा question पुछा गया था कि स्वाइन फ्लू किससे व्यसे होता है स्वाइन फ्लू वाइरस के व्यसे होता है फिर protein का main element क्या है protein के अंदर ऐसी क्या चीज़ होती है जो main होती है वो होता है nitrogen उसके बाद कहा गया है कि जो thermodynamics है उसका पहला law किसके conservation की बात करता है thermodynamics का जो पहला law है वो energy के conservation की बात करता है यानि कि उर्जा के conservation की बात करता है फिर पांचवा question आता है कि environment की problems को देखते हुए कौन सा insecticide ऐसा है जिसका इस्तमाल को कम कर दिया गया यह लगबल लगबल खतम कर दिया गया है तो वो है DDT फिर next question आता है कि petrol से लगी हुई आग को आप किस तरह से भुशा सकते हैं तो petrol से लगी है आपको आप उस पे carbon dioxide से ड़क कर या जो carbon dioxide gas है उसको इस पे spray करके आप उस आप को भुशा सकते हैं fruit ripening hormone वो क्या है fruit ripening का मतलब यह हुगा कि अगर हमें फलो को कच्चे फल को जल्दी पकाना है तो उसमें क्या लगाएं जिससे की वो पक जाए तो ethylene gas होती है तो ethylene gas जो है अगर आप उसको उसको उस पे release करेंगे तो वो easily बहुत तेजी से उनका जो प्राइपिरिंग रेट है पकने का जो दर है वो भढ़ जाती है sunflower की वीजूसर क्या मिलता है sunflower की वीजूसर तेल मिलता है पार्सिक किस चीज की unit है पार्सिक जो है वो दूरी की unit है distance की unit है उसके बाद आता है कि Charles Babbage ने जो पहला computer design किया था उस computer को क्या कहा जाता है तो जो Charles Babbage ने पहला computer बनाया था उसको analytical engine कहा जाता है तो next आता है कि non-volatile memory का example क्या है non-volatile or volatile memory क्या होती है हिंदी में भी एलची लिखी वी है volatile or non-volatile non-volatile memory वो memory होती है जिसको हम खतम नहीं कर सकते हटा नहीं सकते और volatile memory वो होती है जिसको आफ delete कर सकते हो-पैस से उसमें कुछ लिख सकते है तो cash memory ये temporary memory होती है इसमें जो विया आप काम कर रहे होती है वो cash memory में जाता है RAM जो होती है ये भी हम हटा सकते है लेकिन read only memory ja room जो होती है वो एक ऐसी memory है जिसको आफ़ हटा नहीं सकते जो कि किसी भी computer जब computer बनाया जाता है laptop ते यार होता है PC ते यार होता है तब उसमे permanently उसमे store कर दे जाती information तो वो room के अंदर होती है next आता है 12th question कि वो device बिताईए जो एक digital signals को analog signal में convert कर दे और analog signal को digital signal में convert कर दे तो दोनों चीज़ों को काम करता है उसको बोलते है modulation demodulation device यानि की modem तो modem उसको बोल जाता है modulation demodulation modem का platform क्या है MO से modulation और DM से demodulation फिर next आता है कि super most powerful type of computer कौन सा है super micro, super, micro mini तो सब को पता है super computer ही सबसे ज़्यादा powerful computer है next आता है कि database को manage करने के लिए इस में से हम किस चीज़ का इस्तमाल करते हैं operating system का करते हैं क्या compiler का DBMS का दे कि नाम है DBMS है यानि कि database management system तो database को manage करने के लिए DBMS का इस्तमाल किया जाता है अब यही same चीज हिंदी में लिखी गई है तो आप हिंदी में देख सकते हैं हिंदी वाले जो students है वो देख सकते हैं कि आप antibody है विशानू, nitrogen, उर्जा, DDT उसके बाद फिर carbon dioxide है फिर ethylene है gas और फिर तेल है फिर यह parse दूरी का मातरक है फिर analytical engine कहा गया है उसको फिर यह ROM है फिर यह modem है सूपर कंप्यूटर है और DPA वैसे तो सेम हिंदी में भी answers लगाती है इसकी PDF जो सची वाले है कि paid students है उनको पीडिएफ है वो प्रोवाइड करती गई है उन students को वो मिल जाए कि बाकि आप लोग इस वीडियो को अंतर जुरूर देखीगा जिससे कि आपको सारे के सारे questions के answers पता से लिए next आता है Pentium अगर हम देखें कि Pentium किस से related है तो Pentium computer के अंदर microprocessor होता है जिस तरह से हम Pentium कहते है कि Pentium 3 का computer है या Pentium 4 का या फिर जैसे आज की टाइम पे हम कह रहे है कि Core i3 है Core i5 है तो इससे microprocessor होते है फिर next question है कि इन में से कौन सा ऐसा process करें जिससे की file को छोटा किया जा सके किसी भी file को और वो intent पे easily move कर सके तो उसको हम बोलते है compression यानि कि अगर हम file को compress कर देंगे पहले file अगर 10MB की थी 20MB की थी for example और 20MB की file को आपने compress कर दे arithmetic and logical unit बहुत ही simple question है यह next आता है कि input device इन में से कौन सा है तो input device देखिए इन में से कौन input device नहीं है not कुछा गया है कि कौन input device नहीं है यह धियान अपना है तो देखिए mouse से ताप input देते ही है light pen से भी देते है keyboard दबा के जो keys दबाते है वो पता होने चाहिए कि first generation computers में vacuum tubes का इस्तेमाल किया गया था second generation में transistors का इस्तेमाल किया गया था third generation में ICs का इस्तेमाल किया गया था और फिर fourth generation में आजकल तो ICs और फिर बहुत सारी multi integrated ICs जो आ रही है वो कहीं सारी तरह के ICs आती है यानि कहने का मेलग यह है कि अलग-अलग generations में अलग-अलग चीजों के इस्तेमाल किया गया है और उसके वैसे computer के जो sizes है वो बहुत साथा कम होते चले गए है next आता है बहुत अच्छा question ने geography का world geography से सवाल है कि कौन सी नदी ऐसी है जो equator को दो बार cross करती है यानि कि भू मंते रेख़व को दो बार cross करने वाली ऐसी कौन सी नदी है लेकि नाइजर नहीं है नील नदी भी नहीं है और Amazon भी नहीं है जाहरे है जाहरे का दूसर नाम है Congo तो जो Democratic Republic of Congo जो देश है बीचो भी जहां से equator निकलता है महाँ पर वर्षा वन भी है एवर्ग्रीन फॉरेस्ट भी है और वहाँ पर जो उस country का पुराना नाम जाहरे हुआ करता था नाया नाम है Congo है Democratic Republic of Congo और नदी का नाम भी Congo है उसको कभी कभी जाहरी भी कहती है जाहरे नदी है कुंगो नदी कुछ भी आ सकता है आपके सामने आज जाहरे उप्शन लिखावा है इसमें कल वो कुंगो नदी भी आ सकता है लिखावा तो बात ही किये नेक्स्ट है कि इन्वेसे country capital का जो पेर दे रखा मुझे कौन सा correct पेर नहीं है तो देखे correct अगर पेर की बात करें तो ब्रजील और ब्रसीलिया ये सही है ब्रजील की राज़दानी रियो डिजिनेरियो बिल्कुल भी नहीं है अगर आपको ये रखता हो कि ब्रजील की राज़दानी रियो डिजिनेरियो उगलत है राजील की राजदानी ब्रेसीलिया है ट्यूनीशा की राजदानी ट्यूनीश है अलजीरिया की अलजायर्स है मुरुको की रबात है आरे बी ए टी ए तो ये जो है ये कैपिटल है मुरुको की माराकेश वहाँ का एक शहर है मारा के स्ट्रीटी एक बार साइन हुई गी थी आप मुझे comment section में comment करके बताएंगे कि मारा के स्ट्रीटी किस चीज से संबंदित है next आता है कि म्यानमार के border पे अगर हम देखें तो भारती है states को north से south के sequence में लगाना है यानि correct north south sequence क्या होगा सभी राज्योगा थ्यान मारक और फे तो आपको ध्यान दखना है अरुना kami अगर आप अरुना kami ध्यान लखेंगे तो आपका काम हो जाएगगा अरुना Mami कैसे है देख सकते हैं अरु से अरुना चल मा से नागलेंड मा से मनीपूर और मा से integrand तो अरूना अरूना मामी तो अरूना मामी धियान रखेंगे तो अरूना चलब्रदेश, नागलेंड, मनिपूर और मिजोरम तो इस तरह से चारो राज्ये जो हैं ये आपके लाइन से हैं उपर से नौट से लेके दक्षिन तक यानि कि सौट से दक्षिन तक फिर आता है अगला कुश्चन है कि थाउजन लेक्स का लैंड किस को कहा जा रहा है किस देश को कहा जाता है लैंड और थाउजन लेक्स तो इस फिल्लेंड को कहा जा रहा है कि फिल्लेंड में बहुत सारे लेक्स है next आता है कि इन मेंसे किस देश में live stock ranking बहुत जाथ famous live stock ranking का मनलाब है कि बहुत बड़ी मातरा में हम live stocks पालते है जनल कि जो मवेशी है जनवनलिंग को पालते हैं और वो वहाँ पे चर्थे भी है घास वगारा भी चर्थे है नेक्स आता है कि भारत की सबसे लंबी जो longest international boundary है वो उसके साथ है जातर लोग को लगता है वो चाहिना है लेकिन जिनल लोगो ने पढ़ा हुआ है वो बता देंगे easily कि बांगले देश के साथ सबसे लंबी international boundary है 4096.7 km लंबी चाइना की फिर दूसरे नंबर पर आती है 3,323 किलोमेटर लंबी उसके बाद फिर पाकिस्तान आता है फिर नेपाल म्यानमार ऐसे करके सब या जाती है फिर नेक्स आता है कि 2011 सेंसस के साब से बताईए कि किस राज्ये की हाईएस लिटरिसी रेट है लेकिन इन चारो आप्शनस जो दिये हुए है इन मेंसे सबसे ज़्यादा लिटरिसी रेट मीजोरम का है और इन मेंसे कौन सी पी कैसी है जो उतराखंड में लोकेटड नहीं है तो देखे कामेत उतराखंड के अंदर है बांदर पुंच है और दूनगिरी भी है ट्रांजिस्टर जो है दोसरी पीड़ी में व्योग हुआ है बूमत देरेखा को दो बाट जायरे ने काटा है फिर कौन सी देश राखंडानी सुमिलित सही नहीं है तो मरक और मराकेश है फिर कौन से उत्तर से दक्षिर में तो अरुना मामी ध्यानुकिएगा करता है कि 2015 में जो युनाइटी नेशन्स ने एस्टीमेट दी रहे है क्योंकि यह पेपर 2016 का हुआ है तो इसलिए क्षिशन्स इसमें लगब लगब 2015-2016 के करेंट अफैस के बेसिस पे होंगे लेकिन वो इवर पढ़ लेने ज़रूरी है हो सकता है कुछ क्षिशन उसमें से हमारे आगे आने वाले कोई भी एक्जाम जो होने वाले है उतराखन में सभी के लिए relevant रहेंगे तो युनाइटी नेशन्स की 2015 यानि संहिव रास्ट की 2015 की एस्टीमेट के साब से दुनिया की जनसंख्या 2030 में कितनी हो जाएगी तो वो 8.5 बिलियन हो जाएगी और उसके बाद ये कहा जा रहा है कि एकला कॉश्चन 29 कॉश्चन ही कह रहा है कि कौन सा तट ऐसा है भारत का जहां पर एवरेज सी लेवल मेजर किया जाता है तो कौन से कोस्ट से तो वो चिन नहीं से किया जाता है पहले कराची से किया जाता था पाकिस्तान के अंदर जो चला गया है और जब कराची कराची पाकिस्तान में चला गया उसके बाद से फिर ये चिन नहीं करने लगे फिर next question आता है 30th question है कि इन में से कौन सा statement ऐसा है कौन सा कतन ऐसा है चो गलत है तो गुदावरी सबसे लंबी नदी है South India की बिल्कुल सही बात है next आता है कि कोसी रिवर को हम क्या कहते हैं तो कोसी रिवर को सोर और बिहार का जाता है बिहार का शोफ कहा जाता है बिल्कुल सही बात है पिर आता है कि ब्रह्मापुत्र एक एक एंटिसीडेंटल रिवर है यानि कि वो हिमाले परवत बनने से पहले भी हुआ करती थी और उसके बनने के बाद भी है तो उसको एंटिसीडेंटल रिवर कहा जाता है तो बिल्कु सही बात है और कहा जा रहा है लास्स स्टेट्मेंट यह है कि गंगा गंगोत्री से औरजिनेट करती है यह गलत है पहली बात तो गंगा औरजिनेट अगर हम देखें तो गंगा रीवर जो बनती है वो देव प्रियाख से बनती है उससे पहले भागिरती नदी बनती है जो की गोमूग गलेशर से निकलती है और गंगोत्री के पास से निकलती है गंगोत्री जो एरिया है उतरकासे डिस्टिक में महाँ पर गोमूग गलेशर है वहाँ से निकलती है तो गंगा तो गंगोत्री से नहीं निकलती है यही statement इसमे इनकरेक्ट है, फिर आता है इन मेंसे कौन सा स्टेट और उसकी डेट ओफॉर्मेशन का जो पेर है, वो करेक्टली मैज्ड है, तो हर्याना ही सही है, हर्याना 1966 में बना था, हलागि तेलंगाना 12-14 में बना है, लेकिन 15 अगस्त को नहीं बना, दो जून को बना है, तो इसलिए ये स्टेट्मेंट्स, ये बाकी तीन जो है, ये गलत सुमिलित है, जो सही सुमिलित है, यानिकि सही जो करेक्टली मैज्ड है, वो हर्याना 1 नवेंबर 1966, फिर आपको बताना है, 30 second question में, कि सबसे बड़ा producer कौन है, दालो का भारत में, वो मध्यपरतेश है, और box site की largest reserve कहाँ है, किस देश के अंदर box site के largest reserve है, वो Australia में है, फिर next question कह रहा है, कि इन मेंसे कौन सा राज्जे ऐसा है, जिसका largest forest area है भारत में, वो है मध्यपरतेश, फिर next आता है, कि national population policy, जो है, वो कब announce की गई थी, तो national population policy, जो announce की गई थी, वो 2000 में की गई थी, फिर next आता है, world population day, कब observe किया जाता है, तो world population day, 11 July को observe किया जाता है, और mobility transition model of migration, ये किस ने दिया था, ये सब 12th class की, जो अगर आप NCRT पढ़ेंगी जोगरफी की, तो जो economic geography और population geography है, जो हम बढ़ते हैं, demography, 11th और 12th class की जो NCRT है, बेसिकली 12th class की NCRT है, जोगरफी की, उसमें सब चीज मिल रहींगी आपको, तो ये है जैलिंस की, नेक्स्ट है कि कौन सा पेर इसमें से correctly masked नहीं है, थारू उतरबरदेश की tribe है, यानि कि उतराखंड में भी रहती है, और उतरबरदेश में मिलती है, गद्दी इमाचले प्रदेश में मिलती है, टोडा तमिनाडो मिलती है, कोनियाक आपको केरला में नहीं मिले किसी भी शहर का दिल लिया, बीचो बीचो बहुती प्राइम लोकेशन होती है, किसी भी शहर की, वो कौन से हो सकती है, वो है central business district, यानि कि जहां पे पैसे काम है, जहां पे business सल रहा है maximum, अहीं पर यह रहता है, अब यही सेम चीज हिंदी में है कि, दुदातीस के अनुसार, विश्की जनसंक्या कितनी, 8.5 अरब, समुद्रतल से, नापफो का चिन्नाई से, फिर में से कौन सा कथन गलत है, गंगर नदी, गंगुत्र से निकलती है, गलत है, हरियाना जो है, वो 1 नमेंबर 1966 में बना था, यही जो एक यूगम है, वो सुमेलित है, सही सुमेलित है, फ फिर वन शेतर भारत में सरवादिक कहां पर है, यह मध्यवर्देश में है, राष्टी जनसंक्या नीती 2000, वेश्व जनसंक्या दीवस 11 जुलाई, और जो पलायन का गतिश्वीलता संक्रमन मॉडल है, यह जनस्की ने दिया था, उसके बाद फिर कौन सुमेलित नहीं है, को किस ने भारतिय राज्यों का, भारतिय शहरों का, फंक्शनल क्लासिविकेशन क्या था, अशोव मित्र ने किया था, नैशनल अवार्ड जो है, चैल्ड वेलफेर के लिए, यह 1979-80 में स्टार्ट किया था, इको सिस्टम जो टर्म है, सबसे पहले इस तवा 1935 में, टैंस ने किया था, फिर जो इन्वार्मेंटल एज्योकेशन का जो सब्जेक्ट है, सबसे पहले, किस राज्य ने अपने स्कूल के करिकुलम में इसको इंड्रड्यूस किया था, तो वो किया था, महारास्ट्र ने, फिर ओजोन डिप्रिशन का जो कारण क्या है, जो ओजोन एक परत ह जो हमें सन की, सूरज की, UV किरनों से हमें जो बचाता है, अल्टर वेलिट किरनों से, प्यारा भैंगनी किरनों से हमें बचाता है, तो वो, जो मेन रीजन है, ओजोन डिपीशन का वो कौन है, वो है, CFCs, यानि कि क्लोरो-फ्लोरो कारण जो की, फ्रिज में से, ACs में से, इ don't know क्योंकि इंदराकांदी कैनाल से जो अगर आप western राजिस्थान देखेंगे वो बहुत हरा बरा हो गया यानि कि वहाँ पर desertification को रोका गया है इस नदी इस नहर के थूँ पानी आया है और वहाँ पर खेती भी की गई है और वहाँ पर बहुत अच्छे से काम भी किया गया है हर्याली भी वहाँ पर हुई है और था desert का जो विस्तार था उसको भी रोका गया है अब question पूछ रहा है कि land degradation तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि land degradation question में क्यों दिया गया है अगर किसी को पता है तो आप मुझे comment section में comment करके बता है कि इससे land degradation कैसे हो रहा है कैनाल बनाने से वहाँ पर जब पानी आया है तो वहाँ पर जितना भी articles पड़ें है उसमें तो यही बताए गया है कि वहाँ पर बहुत अच्छी हर्याली हो गई है काफी अच्छा वहाँ पर agriculture हो रहा है तो land degraded कैसे हो रही है नेक्स क्कॉशन कहाता है 47 कि बायो डाइवर्सिटी क्या है अपना में तो बायो डाइवर्सिटी में सभी चीज आ जाती है इसपीशीज आ जाती है इसे भी जीन से हम पूरा एकोसिस्टम में सब कुछ आ जाता है ऐसे ट्रेन के लिए कौन को रिस्पॉंसिबल है ऐसे ट्रेन के लिए रिस्पॉंसिबल है और नाइट्रोजन ऑकसाइड गैस और उसके बाद 49 कुशन यह आता है कि यह भी एक अगर आप इन्वार्मेंट का पढ़ेंगे इन्वार्मेंट इक लाजी आपने पढ़ा है सब्जेक्ट तो उसमें साब बता सकते हैं कि कौन सा टूंडर रिजिन के लिए तो आप इस तरह से धियान रखिए कि जो मेका थर्म है वो आता है एक्येटोरियल रिजिन के लिए यानि क तो आ का 2 है 3 है C का 4 है और खीर ऑडी निर ने किया था जो बाल कल्याने के लिए राश्ट्रे पुरुसकारШАरे 1979 में लगे 1935 में परितंत्र सब्द का प्रथम प्रयोग इसने कहा था ट्रांसले ने किया परियावरेनिय सिक्षा महारास्टर में शुरू हुई फिर क्लोरो फ्लोरो कार्वन रेस्पॉंसिबल है ओजोन लेयर के हरास के लिए फिर राजस्थान में भूमी शरण के लिए उत्तरदाई कोन है इंद्रा गांधी के नाल है जैविविद्धा जो है वो संबून प्रजातियों संबून जीन में संबून परितंत्रों का योग है फिर अमल वर्षा के लिए कौन उत्तरदाई है सलफर डाइकसाइड और नाइटूजन डाइकसाइड और उसके बाद फिर इनमें साब को ये पादप है और ये जलवाई उप्रदेश है तो ये 2341 इसका सही जवाब है एक 50th question और देख लेते हैं तो 50th question ये कह रहा है कि Central Government की जो Stand Up India Scheme है उसको promote करने के लिए entrepreneurship को promote करने के लिए ये किस-किस के लिए चलाएगी थी तो ये SCST और महिलाओं के लिए scheme चलाएगी है बाकी और जो questions हैं अगर आपको कोई भी इसमें doubt आता है कोई भी आपको doubt है तो आप मुझे comment section में comment करके बाकी जितने भी questions आपके इस दोरान पूछे कहें हैं जितने भी चीज़े मैंने आपसे पूछी हैं तो आप उसको भी comment section की धरती को से चमकाईएगा अपने comments को करके चलिए बाकी मिलते हैं next video में so thank you and bye bye